हुए हैन पैन और बीक हा एक सक्सेसफुल कैनेडियन इमिग्रेंट जोड़े थे। Hann वियतनाम में पले बड़े थे। 1979 में वियतनाम युद्ध के बाद पॉलिटिकल रेफ्यूजी के तौर पर Canada आए थे। बीक भी रेफ्यूजी होकर ही Canada आई थी। दोनों Toronto में शादी कर लेते हैं और Scarborough में रहने लगते हैं। उनके दो बच्चे भी हो जाते हैं। 1986 में बड़ी बेटी जेनिफर और 3 साल बाद बेटा Felix. पति पत्नी दोनों अरोरा के auto parts manufacture Magna International में काम करने लगते हैं। दोनों तोल मोल के जिंदगी गुजारते थे। इस तरह 2004 आते आते इतना बचा लिया था कि Markham के एक शांत इलाके में बड़ा सा घर ले लिया। Hann के पास मर्सिडीज बेंज और बीक के पास लेक्सस ES 300 और दोनों के बैंक में $200,000 का सेविंग। Hann और बीक अपने बच्चों से भी उसी तरह का परिश्रम को उम्मीद करते थे जितना उन्होंने Canada में अपनी जिंदगी अच्छी बनाने में लगाई थी। ज्यादातर एशियाई माता पिता के जैसे ही उन्हें अपने बच्चों से बहुत ज्यादा उम्मीद था और बच्चों का हर फील्ड में अच्छा होना जरूरी था। पान परिवार ने जेनिफर का 4 साल की उम्र में ही पियानो क्लास में दाखिला करवाया था। एलिमेंट्री स्कूल आते आते जेनिफर के ट्रॉफियों से ट्रॉफी केस भर गया था। उन्होंने जेनिफर को फिगर स्केटिंग में भी डाला और जेनिफर पर नेशनल लेवल में कम्पीट करने का उम्मीद था। घुटने पर लगी घाव की वजह से जेनिफर को फिगर स्केटिंग छोड़ना पड़ा। जेनिफर जब एलिमेंट्री स्कूल में थी तब वो अपने स्कूल के बाद पियानो क्लास जाती थी। उसके बाद फिगर स्केटिंग खत्म करके रात के 10 बजे वो घर पहुंचती थी। फिर आधी रात तक होमवर्क करके फिर सो जाती थी। दूसरी सुबह वही स्कूल क्लास और होमवर्क का सिलसिला। उस पर हर चीज में अव्वल होने का दबाव इतना ज्यादा था कि जेनिफर अपने आप को चोट पहुंचाने लगी थी। उसके कलाइयों में छोटे छोटे काटने के निशानी थे। 8वीं ग्रेड की ग्रेजुएशन में जेनिफर से उसके माता पिता को काफी उम्मीद थी, जैसे जेनिफर के एकेडमिक सफलता के कुछ मेडल्स और उसके वैलेडिक्टोरियन होना। लेकिन जेनिफर को ना ही कोई मेडल मिले ना ही वो वैलेडिक्टोरियन बनी। इतने मेहनत के बावजूद कोई सफलता ना मिलने पर जेनिफर के माता पिता को बहुत निराशा हुई। जेनिफर ऊपर ऊपर से खुश होने का दिखावा तो कर रही थी, लेकिन अंदर बहुत कुछ चल रहा था। जेनिफर 5 फुट 7 इंच लंबाई वाली आम लड़की थी। कभी मेकअप नहीं करती थी और चश्मे पहनती थी। माता पिता का हद से ज्यादा उम्मीद जेनिफर पर बोझ सा लगने लगा था और नाराज ना करने की मंशा से वो छोटी मोटी विफलता उनसे छुपाने लगती है। वो एलिमेंट्री स्कूल में टॉप करती थी, लेकिन 9th grade के बाद उसका परसेंटेज 70% हो गया था। माता पिता को पता ना चले इसलिए जेनिफर नकली रिपोर्ट कार्ड बनाकर उन्हें दिखाने लगती है। Hann बहुत ही strict पिता थे। वो जेनिफर को स्कूल के बाद खुद लेने जाते थे और दूसरे क्लास में भी वो खुद जेनिफर को छोड़ने जाते थे। पार्टियों में जाना और बॉयफ्रेंड तो जेनिफर सोच भी नहीं सकती थी। 22 साल की उम्र तक जेनिफर कभी पार्टियों में नहीं गई, शराब नहीं पी और न ही दोस्तों के साथ घूमने गई। जेनिफर के घर का माहौल दो संस्कृति यानी कल्चर्स के बीच के मानो घमासान युद्ध लड़ रहा था। Canada जैसे पश्चिमी देशों में बच्चे आज़ादी से रहते हैं और जबकि एशिया में माता पिता के अंकुश में। इन सब के बीच जेनिफर 11वीं ग्रेड में डैनियल वांग से मिलती है। वो उससे एक साल बड़ा था। 2003 में वो दोनों डेट करने लगते हैं। Hann और बीक के नजर में जेनिफर अभी भी टॉप स्टूडेंट थी, जबकि वो असल में नहीं थी। जेनिफर को रेसन यूनिवर्सिटी में ग्रेजुएशन से पहले ही एडमिशन मिल गया था, लेकिन जेनिफर अपने हाई स्कूल के फाइनल ईयर में कैलकुलस में फेल हो जाती है और उसका रेसन में एडमिशन कैंसिल हो जाता है। लेकिन जेनिफर अपने माता पिता से ये बात भी छुपाती है। उसने कहा कि वो 2 साल साइंस पढ़ेगी फिर फार्माकोलॉजी, जैसे उसका पिता चाहते थे। इस बात से Hann बहुत खुश हो जाते और जेनिफर के लिए लैपटॉप खरीद कर देते हैं। जेनिफर रोज यूनिवर्सिटी जाने का नाटक करने लगती है। वो अपनी बैग लेकर बस में चढ़ जाती थी। माता पिता को लगता था कि वो यूनिवर्सिटी जा रही है, लेकिन जेनिफर पब्लिक लाइब्रेरी जाती थी और वहाँ पर साइंस टॉपिक अपनी कॉपी में लिखती। फिर अपने बॉयफ्रेंड डैनियल से मिलने यॉर्क यूनिवर्सिटी जाती, फिर शाम को लौट कर घर आती।
कुछ समय बाद जेनिफर ने अपने माता पिता को कहा कि वो अपनी दोस्त के घर हफ्ते में 3 दिन रुकेगी क्योंकि यूनिवर्सिटी बहुत दूर था। माता पिता मान जाते हैं। वो दोस्त के घर नहीं, डैनियल के साथ रहती थी। 2 साल बाद यूनिवर्सिटी ग्रेजुएशन के समय भी वो नकली रिपोर्ट कार्ड बनाकर अपने माता पिता को देती है। जब वो फार्माकोलॉजी करने का नाटक करने लगती है तो Hann को कुछ बातें खटकने लगती है और वो जेनिफर जिस दोस्त के घर रहने की बात कर रही थी उसे फोन करते हैं और सच बाहर आता है। सच्चाई से Hann और बीक हिल गए थे। Hann जेनिफर को घर से निकल जाने को कहते हैं, लेकिन बीक उन्हें जेनिफर को घर में रखने के लिए मना लेती है। जेनिफर का फोन, लैपटॉप सब छीन लिया जाता है और उसे घर से बाहर ना निकलने का चेतावनी दिया जाता है। जेनिफर डैनियल के प्यार में पागल थी। 2 हफ्ते घर में बंद रहने के बाद जेनिफर को हाई स्कूल पास करने के लिए कैलकुलस कोर्स में डाला जाता है। वहां से माता पिता से छुपाकर जेनिफर डैनियल से मिलने जाने लगती है। एक रात को वो चोरी से घर से निकलकर डैनियल से मिलने जाती है और ये बात Hann और बीक को पता चल जाता है। वो गुस्सा हो जाते हैं और डैनियल से रिश्ता खत्म करने को कहते हैं। जेनिफर को अब बस हो गया था, वो आज़ादी चाहती थी और उसका एक ही रास्ता था, उसका माता पिता को उसके रास्ते से हट जाना। 2010 में जेनिफर अपने एलिमेंट्री स्कूल के दोस्त एंड्रू से मिलती है और उसे वो अपने माता पिता को रास्ते से हटाने के बाद कहती है। एंड्रू का दोस्त डंकन को वो अपने पियानो क्लास की कमाई से $1500 देती है और Hann को मार डालने को कहती है, लेकिन डंकन पैसा लेकर गायब हो जाता है। फिर जेनिफर और डैनियल Hann और बीक का कत्ल करके उनके हिस्से का घर और पैसा जो था करीब $500,000 उससे अच्छी जिंदगी जीने का प्लान बनाते हैं। 2 नवंबर 2010 को डैनियल का फ्रेंड क्रॉफर्ड को $10,000 का सुपारी देते हैं। 8 नवंबर की रात करीब 10 बजे क्रॉफर्ड और उसका साथी डेविड पान परिवार के घर में घुसते हैं। जेनिफर को बांध देते हैं और Hann और बीक को गोली मार देते हैं। घर में पड़े $2,500 लेकर चले जाते हैं। जेनिफर के हाथ बंधे होने के बावजूद वो 911 को फोन लगाती है। जब वो मदद मांगकर फोन रखती है तभी उसे पता चलता है कि Hann मरे नहीं, अभी वो जिंदा थे। पुलिस आती है और Hann को अस्पताल ले जाया जाता है, लेकिन बीक मर चुकी थी। पुलिस जेनिफर से पूछताछ करती है। पुलिस को जेनिफर लूट के लिए अनजान आदमियों को हमले की कहानी बताती है। पुलिस को बात कुछ जमी नहीं। अगर अनजान लोग लूट के लिए घर में आए थे तो घर का दरवाजा या खिड़की खोले बिना घर का दरवाजा खोलकर वो कैसे दाखिल हुए और Hann और बीक की महंगी कार वो क्यों नहीं ले गए और 2 गवाहों को मारकर एक गवाह को जिंदा क्यों छोड़ेंगे। 12 नवंबर को Hann कोमा से बाहर आए और उन्होंने बयान दिया कि अनजान लोग उनके बेटी से अनजान नहीं लग रहे थे और उससे वो दोस्त की तरह बात कर रहे थे। 22 नवंबर को फिर से जेनिफर से पूछताछ किया जाता है। जेनिफर की झूठ का जाल खुलने लगा था और उसे अरेस्ट कर लिया जाता है। उसने कबूल किया कि माता पिता के हद से ज़्यादा अंकुश से वो परेशान हो गई और उनको रोकने के लिए कत्ल करने के अलावा कोई और रास्ता नहीं बचा था। 2011 के शुरुआत में उसके साथी डैनियल क्रॉफर्ड और डेविड सबको गिरफ्तार कर लिया जाता है। सभी पर फर्स्ट डिग्री murder का चार्ज लगाया जाता है। जेनिफर को 2 आजीवन कारावास का सजा हुआ। जेनिफर के केस में लोगों का अलग अलग राय है। कुछ लोग जेनिफर को पीड़िता बता रहे हैं तो कुछ लोग Hann और बीक को। parenting का कोई सही तरीका नहीं होता है, लेकिन बच्चों से अपनी उम्मीदें पूरी करने के लिए दबाव डालना भी सही बात नहीं है। फिर मिलते हैं एक नई केस के साथ। अलविदा।